इस समय पूरा विश्व कोरोना जैसे वैश्विक मामारी से जूज रहा है। अपने छेतर के लोगों के जागरुक करने के लिए दिल्ली के मोहला किल्निक के तर्ज पर मोवाईल किल्निक जागरुकता वियान चलाया है। अपने प्रदेश में परसंसा हो रही है। विधायक जटा संकत्र पाठी ने गोरकपुल लाइफ से खास बातचित में बताया है कि इस कोरोना जागरुकता मोवाईल वैन से दूर दराज के लोग जो हास्पीटल नहीं आपाते हैं। और थोड़ी सी लपारवाई से कोरोना के स्विकार हो जाते हैं। उनके लिए बहुत ही फायदे मंद हैं। क्योंकि अजागरुकता के साथ सा बुखार के विजाज के लिए फायदे मंद हैं। और सबको पता है कोरोना में एक परमुक कारण बुखार है और जिसका टमपरेचर जादा है उसको तुरंथ हास्पीटल भी बेजा जा रहा है। यही नहीं इस कोरोना मामारी में जटा संकर सिर्फ वयन ही नहीं बेज़े हैं बलकि खुद ही अपने विधान सभा के गाउं और महलों में जाकर फूस्ते निटाइद कर रहा हैं और थर्मन स्कैनिंग भी कर रहा हैं। जटा संकर बताते हैं कि जब से देश में लाकडाउन हुआ उसके बास से हम लगातार सोचल मीडिया पर लाइब आकर वह तमाम परक्रिया अपना हैं जिससे लोगों को जागरुक किया जा सकते। इसलिए कुसी नगर के खड़ा विधान सभा में दहाई का भी आकड़ा कोरोना पार नहीं किया और जब से या कोरोना जागरुकता मोबाइल वैन चल रहा हैं तब से एक भी केस नहीं मिला हैं। इस वैस्विक महमारी में भी देज के कुछ रायनेता बटे हुए हैं। सत्ते तो यह भी हैं कि इस वैस्विक महमारी में निश्वार्त भाव से विधायक जटा संकर्तिर पाठी अपने छेत्र के लोग की सेवा कर रहा हैं। ओवा काबले तारीफ हैं। ब्यूरो रिपोट गोरक्फु लाइव। थान्छेति हैं विवा हैं। इजू कर रहे हैं।